हेलो दोस्तों, आइए आज इस वीडियो में समझते हैं Provoke शब्द का हिंदी और इंग्लिश में meaning with example. Provoke, Provoke का इंग्लिश में meaning होता है एंगर, इलिसिट रिस्पॉन्स। हिंदी में meaning है भड़काना, उत्तेजित करना, क्रोध दिलाना या आग में घी डालना। चलिए इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। His taunts provoked a fight between the two boys. उसके ताने से दोनों लड़कों के बीच में झगड़ा हो गया, या फिर इसको बोल सकते हैं ऐसे, his taunts provoked, उसके ताने ने भड़का दिया, अ फाइट, एक झगड़े को, बिटवीन द टू बॉयज़, दोनों लड़कों के बीच में। उसके ताने ने दो लड़कों के बीच में झगड़े को भड़का दिया या उत्तेजित कर दिया या बढ़ा दिया। तो इस वीडियो में इतना है। इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें।